Hello everyone, this is Nisha Rajput, welcome you all on NR classes. एक ग्रेट न्यूज़ आ गई है सभी बच्चों के लिए निकल के, जिसका आप बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। और ये न्यूज़ है टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों के लिए, जो उन एग्ज़ाम बचे हुए थे, जो एक से पंद्रह जुलाई के बीच में होने थे, वो सारे के सारे एग्ज़ाम कैंसिल हो गए हैं। बहुत दिनों से बच्चों को इसका इंतज़ार था कि हमारे एग्ज़ाम होंगे या नहीं होंगे, तो इस पे डिसीजन आ गया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि आपके एग्ज़ाम हो कैंसिल हो गई हैं। पूरी जानकारी के लिए कि कैंसिल कैसे हुए हैं और आपका क्या प्रोसीजर रहेगा, कैसे आपको मार्क्स दिए जाएंगे, इसके लिए इस वीडियो को पूरा देखिए। लेकिन उससे पहले अगर आप एनआर क्लासेस पे नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि कोई भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। अब बात करते हैं कि क्या डिसीजन आया है, तो आप यहाँ पे बिल्कुल देख सकते हैं, ये बात हो रही है सीबीएसई बोर्ड की। एचबीएसई के ऊपर अभी नहीं आया है, एचबीएसई का जैसे ही आएगा आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे बात हो रही है सीबीएसई की कि जो सीबीएसई टेंथ एंड ट्वेल्थ के जो एग्ज़ाम है 2020 जो 1 से 15 जुलाई के बीच में होने थे वो कैंसिल कर दिए गए हैं, ये सीबीएसई ने सुप्रीम कोर्ट को बताया है। अगर आपको पता है तो वन वीक से ये डिसीजन चल रहा था कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि एग्ज़ाम होंगे या नहीं होंगे, तो ये बिल्कुल अभी की लेटेस्ट अपडेट है, बिल्कुल जस्ट अभी की। तो 1 से 15 जुलाई तक जो टेंथ और ट्वेल्थ सीबीएसई के एग्ज़ाम होने थे वो सारे के सारे कैंसिल कर दिए हैं, और ये कैंसिल किए गए हैं जो कोरोना वायरस के बढ़ते केस हैं उनकी वजह से। आप इसको अच्छे से रीड कर सकते हैं, तो यहाँ पे पूरी इन्फॉर्मेशन लिखी भी हुई है कि जो ये CBSE the Central Board of Secondary Education will on Thursday June 25 Supreme Court को इन्फॉर्म किया और अपना डिसीजन दिया कि जो पेंडिंग एग्जाम है वो सारे के सारे कैंसिल कर दिए जाएं। मीन्स आज की ही बात है, अभी की बात है, 1 से 15 जुलाई में आपके एग्ज़ाम होने थे, लेकिन सीबीएसई ने सुप्रीम कोर्ट को डिसीजन अपना दे दिया है कि जो एग्ज़ाम बचे हुए थे वो नहीं होंगे, ये सारे के सारे कैंसिल कर दिए जाएंगे। अब बात आती है कि आपको मार्क्स कैसे मिलेंगे, तो आप यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से देख सकते हैं, यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से मेंशन है। The court made this decision in the response of a plea from a group of parents. Means parents ने भी रिक्वेस्ट की है कि जो एग्ज़ाम है वो कैंसिल किए जाएं। कोविड नाइन्टीन एक पेंडेमिक बीमारी है जिससे बच्चों को खतरा है, तो इनको कैंसिल कर दिया जाए, और इस प्रार्थना को, इस प्ली को स्वीकार कर लिया गया है और आपके सारे के सारे एग्ज़ाम कैंसिल कर दिए हैं। अब जो आपको मार्क्स मिलेंगे वो आपको मिलेंगे आपकी इंटरनल असेसमेंट के बेस पे। तो यहाँ पे बिल्कुल लिख दिया है, It also asks the board to allot marks to the student for the remaining paper on the basis of their internal assessment and the performance in the practicals and the examination they took in March. Means आपको जो एग्ज़ाम आपकी रह गई हैं उनमें जो आपके मार्क्स मिलेंगे, जो आपकी इंटरनल असेसमेंट है उसके बेस पे, और जो आपकी मार्च तक की परफॉर्मेंस थी, जो आपकी प्रैक्टिकल हुई है या फिर जितने भी आपके यूनिट टेस्ट जो भी लिए गए हैं उनके बेस पे आपको मार्क्स अलॉट किए जाएंगे। तो ये न्यूज़ थी जो आप सबके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। मीन्स आप बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। ये सीबीएसई की है, एचबीएसई की भी जल्द ही आने वाली है, एग्ज़ाम आपके नहीं होंगे। तो ये न्यूज़ थी कि मीन्स आपके एग्ज़ाम नहीं होंगे, आप खुश हो जाइए। बहुत दिनों से इस पे डिसीजन चल रहा था, 1 से 15 जुलाई के बीच में आपके एग्ज़ाम होने थे, लेकिन अब वो कैंसिल हो गए हैं और आपकी इंटरनल असेसमेंट के बेस पे ही आपको मार्क्स दिए जाएंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर भी कीजिए ताकि सभी बच्चों को ये इन्फॉर्मेशन मिल सके कि एग्ज़ाम कैंसिल हो चुके हैं। Thank you everyone.